परिवार और डॉक्टर को उमीद है कि वे जल्द ही होस में आएंगे आपको बता दे कि राजू के परिवार के करीबी रिस्तेदार ने बताया कि ऑक्सीजन सपोर्ट बीते 36 घंटे से 40% है हाला कि इससे पहले ऑक्सीजन सपोर्ट को 20% कम किया गया था इसका ये मतलब है कि 60% ऑक्सीजन राजू नेचरली ले रहे हैं और बॉड़ी को 40% ऑक्सीजन वेंटीलेटर सपोर्ट पर दी जा रही है आपको बता दे कि ब्रेन में संक्रमर से पहले राजू को ऑक्सीजन सपोर्ट मातर 20% ही दी जा रही थी वही राजू के भाई के मुताविक अब ऑक्सीजन मुझ से न देकर गले से दी जा रही है गले में कट लगा कर ऑक्सीजन दी जा रही है वही उनके रोजाना लिक्वेड डाइट दी जा रही है उन्हें नली के जरीए आधा आधा लीटर दूद या जूस दिया जाता है आपको बतादे कि राजु सुर्वास्तों की बाडी में लगातार मुवमेंट भी बढ़ रहा है अब वे खुद से ही अपने पैरो और हाथों को मोड रहे है हाला कि वो होस में जरा भी नहीं है संक्रमर के चलते बाडी में मुवमेंट बिलकुल भी बंद हो गया था लेकिन अब धीरे धीरे मुवमेंट बढ़ा है वहीं डॉक्टर इन्हें अच्छे सुधार मान रहे है ब्यूरे रिपोर्ट आई पियन